बड़ा सवाल ये है कि तीन साल से राजीव कुमार क्यों नहीं पेश हो रहे थे वो कौन सी ताक्ते थी जो पुलिस कमिशनर को पेश होने से रोक रही थी और जैसा मैंने कल कहा आज भी दोहराऊंगा ये देश में पहली बार हुआ है कि एक पुलिस कमिशनर अपने मुक्ष मुंति के साथ धरने पर बैठा हुआ है और जो ममता जी अपने बड़े बड़े निताओं के गिरफतारी पर चुप रहती है पुलिस कमिशनर के साथ धरने पर बैठती है इसका मतलब है राजदार या तो बहुत जानते हैं या evidence को manipulate और destroy किया गया है